हेलो दोस्तों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। साथियों, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें। साथियों, इस वीडियो में हम RAJASTHAN HIGH COURT LDC result 2023 पर चर्चा करने वाले हैं, जिसका रिजल्ट अभी जारी किया गया है, जिसमें cut off हमने देखी थी। जनरल की cut off OBC, EWS, MBC, SC से कम क्यों है? यानी कि साथियों, OBC, EWS, MBC, SC की cut off ज़्यादा है और जनरल की cut off कम है। इसका क्या कारण है? इसका कारण क्या रहा है साथियों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि RAJASTHAN HIGH COURT LDC result 2023, जिसमें जनरल की cut off कम रही है, OBC, EWS, MBC, SC की cut off ज़्यादा रही है। इसका क्या कारण है कि ऐसा हुआ है साथियों? तो हम सबसे पहले तो ये जानते हैं कि RAJASTHAN HIGH COURT LDC जो भर्ती थी, इसमें कुल पोस्ट 2756 थी। साथियों, 2756 पोस्टों के लिए RAJASTHAN HIGH COURT LDC भर्ती हुई थी। अब रिजल्ट जारी हुआ है, इसमें 3 गुना कैंडिडेट्स पास किए गए हैं। साथियों, इस RAJASTHAN HIGH COURT LDC जो भर्ती थी, इसके फॉर्म 22 अगस्त 2022 से शुरू हुए थे और 25 सितंबर 2022 तक इसके फॉर्म भरे गए थे। इसकी एग्ज़ाम की यदि हम बात करते हैं तो आपको विदित है कि 12 मार्च व 19 मार्च को संपन्न हुई थी 2023 में। साथियों, इसकी अब फाइनल इसकी फाइनल आंसर की भी जारी कर दी गई है, जिसमें आपने अपने पेपर का मिलान कर लिया होगा, रिजल्ट भी आपने देख लिया होगा कि कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं। दोस्तों, इसके अंदर 2756 जो पोस्ट थी, उसके लिए 3 गुना कैंडिडेट को पास किया गया है। अब 3 गुना कैंडिडेट पास किए गए हैं, उनका अब typing test होगा और typing test के बाद में इसकी फाइनल मेरिट बनेगी।
लेकिन दोस्तों, हम ये बात जानना चाहेंगे कि जनरल की cut off OBC, EWS, MBC, SC से कम क्यों रही है, इसका कारण क्या है? तो साथियों, इसका कारण हम जानते हैं कि ऐसा क्यों आया कि जनरल की कट ऑफ कम रही है, OBC, EWS, MBC, SC की कट ऑफ अधिक रही है। तो दोस्तों, Rajasthan High court LDC की कट ऑफ क्या रही है उसको भी हम जानते हैं और उसके साथ साथ कम क्यों रही है, जनरल की कट ऑफ कम क्यों रही है, इस रीजन को भी हम जानते हैं। तो साथ ही यदि हम जाने कि Rajasthan High court LDC भर्ती में जनरल की कट ऑफ कितनी रही है, तो दोस्तों एक सौ छियानवे जनरल की कट ऑफ रही है, OBC की कट ऑफ रही है दो सौ तीस, EWS की कट ऑफ रही है दो सौ चौबीस, MBC MBC की cut off रही है इसमें दो सौ एक और SC की cut off रही है दो सौ दो और ST की cut off रही है इसमें एक सौ बानवे। साथियों, जनरल की cut off एक सौ छियानवे रही है इसमें, OBC 230 जो कि जनरल से चौंतीस नंबर अधिक है, EWS की 224 ये भी अधिक है, MBC की 201 ये भी जनरल से अधिक है, SC की 202 ये भी अधिक है और ST की एक सौ बानवे जो कि जनरल से कम है। साथियों, ऐसा क्या हुआ कि Rajasthan High court LDC भर्ती का जो रिजल्ट जारी हुआ है उसमें जनरल की cut off कम रही है और OBC, EWS, MBC और SC की cut off अधिक रही है। साथियों, मैं अब आपको बताना चाहूँ कि इसमें जनरल की cut off कम क्यों और अन्य कैटेगरी की cut off अधिक क्यों रही है। साथियों, इसमें आरक्षण का तो लाभ दिया गया है, इसमें आरक्षण का लाभ तो दिया गया है, लेकिन साथियों इसमें रोस्टर प्रणाली रोस्टर प्रणाली को इसमें लागू नहीं किया गया है, लागू नहीं किया गया है। साथियों, रोस्टर प्रणाली क्या होती है, आरक्षण क्या होता है? आरक्षण तो Rajasthan High court LDC भर्ती में दिया गया है, जिसके अनुसार ही कैटेगरी के अनुसार ये देखो cut off जारी हुई है, लेकिन इसमें रोस्टर प्रणाली लागू नहीं की गई है। ये रोस्टर प्रणाली क्या होती है साथियों? रोस्टर प्रणाली होती है कि यदि जैसे मान लो कि जनरल की cut off एक सौ छियानवे है और यदि मान लो OBC का कोई कैंडिडेट है और उसके नंबर आ रहे हैं 210, लेकिन जनरल की जितनी भी सीटें हैं उन सीटों की ही कट ऑफ बनाई जाती है, उसमें ओबीसी के कैंडिडेट को सम्मिलित नहीं किया जाता है। यानी कि ओबीसी की 230 कट ऑफ रही है, जनरल की एक सौ छियानवे रही है। अब ओबीसी का जो भी कैंडिडेट जैसे मान लो एक सौ छियानवे से अधिक नंबर लेकर के आ रहा है, उसको जनरल में शामिल नहीं किया गया है, उसको ओबीसी में रखा गया है। ईडब्ल्यूएस को ईडब्ल्यूएस में रखा गया है, एमबीसी को एमबीसी में रखा गया है, एससी एसटी को एससी एसटी में रखा गया है। कहने का मतलब साथियों, RAJASTHAN HIGH COURT LDC भर्ती के अंदर आरक्षण दिया गया, लेकिन रोस्टर प्रणाली को लागू नहीं किया गया। या जनरल के अंदर जो कैंडिडेट थे उन्हीं की कट ऑफ जारी की गई। उन जनरल में OBC, EWS, MBC, SC, ST का यदि कोई सदस्य या कोई कैंडिडेट जनरल को फाइट कर रहा है, जनरल से अधिक नंबर लेकर के आ रहा है, उसको भी जनरल में नहीं रखा गया है। अब इसका फ़ायदा लेकिन कब दिया जाएगा, रोस्टर प्रणाली को लागू कब किया जाएगा? साथियों, RAJASTHAN HIGH COURT LDC भर्ती में तीन गुना कैंडिडेट पास किए गए हैं। अब इनकी typing test होगा। टाइपिंग टेस्ट के बाद में जो फाइनल मेरिट बनेगी, उस फाइनल मेरिट में रोस्टर प्रणाली को लागू किया जाएगा, तब जाकर के जनरल की कट ऑफ अधिक रहेगी, ओबीसी की उससे कम रहेगी, ईडब्ल्यूएस, एमबीसी, एससी, एसटी की जनरल से कम रहेगी। तो साथियों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? इस जानकारी के लिए आप चैनल से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें। साथियों, RAJASTHAN HIGH COURT LDC भर्ती में जनरल की कट ऑफ कम थी, अन्य कैटेगरी की कट ऑफ अधिक थी, जिसका कारण क्या था वो मैंने आपको बता दिया है कि रोस्टर प्रणाली इसमें लागू नहीं की गई है। जिस कैटेगरी का कैंडिडेट था उसी कैटेगरी में उसको रखा गया है। यदि ओबीसी का कैंडिडेट जनरल से अधिक नंबर लेकर के आ रहा है तो उसको जनरल में शामिल नहीं किया गया है, केवल उसको ओबीसी में रखा गया है। रोस्टर प्रणाली अब इस जो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी उसमें रोस्टर प्रणाली को लागू किया जाएगा, तब OBC, EWS, MBC, SC, ST के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। थैंक्स।